प्रयोग संख्या पंद्रह, ठीक है। आ, करना क्या है, उद्देश्य हम देख लेते हैं। उद्देश्य है विस्थापन विधि से उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना, ठीक। आवश्यक उपकरण देख लेते हैं कौन कौन सा इसमें सामान चाहिए। तो हमें प्रकाशिक बेंच चाहिए और एक उत्तल लेंस चाहिए, दो पिन चाहिए और तीन ऊर्ध्वाधर स्टैंड इनको लगाने के लिए, मतलब उत्तल लेंस लगाने के लिए और वस्तु पिन लगाने के लिए हमको तीन ऊर्ध्वाधर स्टैंड चाहिए। प्रिंसिपल जो है इसका आप लोगों ने पढ़ा होगा, और अगर नहीं पढ़ा है तो हम मतलब जो है इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, हम आपने मतलब उस पर वीडियो है इसका, तो बाकायदा उसमें आपको ये पूरा थ्योरी इसका समझाया गया है कि कैसे क्या है, कैसे क्या होता है, ठीक है। तो ये वाला फार्मूला जो है हम ड्राइव भी किए हैं, A square minus D square upon four A. इसके पीछे प्रिंसिपल जो है ये होता है कि अगर हम किसी वस्तु पिन, जैसे जो हमारे पास है मतलब प्रकाशिक बेंच है, ये प्रकाशिक बेंच इस तरह से रखेंगे और जो भी ये लेंस लगाया जाएगा उत्तल लेंस, इस उत्तल लेंस की हमें फोकस दूरी पहले से थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। अगर आइडिया नहीं है, मतलब कोई ऐसे आपको आ, वैसा कोई लेंस आपको मिल जा रहा है जिसके बारे में आपको ज़रा सा भी आइडिया नहीं कि उसका फोकस दूरी कितना है, उस स्थिति में क्या करेंगे आप, सूर्य के प्रकाश की किरणों को इससे पार गुजार करके इसके इधर जो है दूसरी तरफ, इस तरफ से जैसे सूर्य का प्रकाश गुजार दीजिए और दूसरी तरफ से आप जो है यहाँ पर इसके फोकस कर लीजिए, मतलब सूर्य का प्रकाश जब इधर से निकलेगा तो पतली सी इसकी पुंज जो होगी उसको ऐसे स्क्रीन लगा करके इधर फोकस कर लीजिए, ठीक है। और फोकस करने के बाद में आप उस दूरी को मेजर कर लीजिए लेंस से जहाँ पर फोकस हो रहा है। जैसे दूर लेकर जाओगे तो फैलता जाएगा उसका वो जो मतलब यहाँ से पुंज निकलेगा, एक ऐसा पॉइंट होगा पार्टिकुलर जहाँ पे वो एकदम पॉइंट के जैसा जो है फोकसित हो जाएगा। तो बस वहीं से इस लेंस की दूरी निकालोगे तो एक मोटा मोटा आइडिया लग जाएगा कि इस लेंस की फोकस दूरी कितनी है। और अगर ऐसा हो गया तब आपको क्या करना है, फोकस दूरी की चार गुने के बराबर, यानी जितनी फोकस दूरी, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे लिया जो लेंस उसका 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी है, तो 40 सेंटीमीटर की दूरी पर, 40 सेंटीमीटर की दूरी से अधिक, यहाँ पर देखिए पहले ही आपको बोला गया है कि जो ए है, ए डिस्टेंस है दोनों पिनों के बीच की, और ये डिस्टेंस जो होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, लेंस जो हमारे पास उत्तल है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी का चार गुने से अधिक होना चाहिए। तो यानी 10 सेंटीमीटर का अगर हमारे पास फोकस दूरी का लेंस है उत्तल लेंस, तो 10 चौक 40, यानी दोनों पिन जो रखोगे वो 40 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए, दूर होना, बराबर भी नहीं होना चाहिए, उससे ज़्यादा होना चाहिए। यानी आप 45 ले लो, 50 ले लो, 60 ले लो, कोई ले लो, लेकिन 40 से कम नहीं होना चाहिए, ना उसके बराबर होना चाहिए, ठीक। तो अगर ऐसा अपने पास हो जाएगा तब फिर हम क्या करेंगे, लेंस की, लेंस को, उत्तल लेंस को ऐसे बीच में कर देंगे और कहीं पर भी बीच में ऐसे लेंस को लगाने के बाद में इसको आगे पीछे करके हम क्या करेंगे, एक वस्तु जो अपने पास रहेगा, जैसे ये वस्तु है, इस वस्तु का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब हम लोग इधर बनाएंगे। तो हमारा जो प्रतिबिंब बनना चाहिए वो इस, इस तरह से इसके टॉप पर बनना चाहिए। चित्र के हिसाब से ऐसे चित्र आप यहाँ पे देखिए, ये चित्र है, मतलब कहने की हमें लेंस की दो स्थितियाँ ऐसी मिलेंगी। मतलब जैसे हमारे पास जो हमने जो दोनों वस्तु पिन रखा हुआ है, दोनों वस्तु पिनों के बीच में उत्तल लेंस की दो ऐसी स्थितियाँ मिलेंगी जहाँ पर किसी एक वस्तु का, जैसे ये वस्तु है तो इसका दो प्रतिबिंब, मतलब इसका जो है प्रतिबिंब हमको वास्तविक और उल्टा नजर आएगा, और वो दो स्थितियाँ होंगी। मान लेते हैं उनकी स्थितियाँ, पहली स्थिति है जो एल वन, उसकी दूसरी स्थिति को हम एल टू कह दे रहे हैं। मतलब दो लेंस नहीं लेना, लेंस हमारे पास एक ही रहेगा, लेकिन जो दो वस्तु हम पिन, दो वस्तु पिन हमने रखा है, जैसे ये एक वस्तु पिन ये है, एक वस्तु पिन वो है, अब इन दोनों के बीच की जो दूरी है उसी दूरी में हम इस लेंस को आ, हमें इस लेंस को दो जगह पर ऐसे रखने पर प्राप्त होगा, मतलब दो पोजीशन हमको इस लेंस की ऐसी प्राप्त होगी जहां पर लेंस रखने पर आ, हमें एक वस्तु का, इस वस्तु का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। बस हमें वही दो स्थितियां फाइंड आउट करनी रहेंगी कि एक स्थिति मान लो यहाँ पर है तो दूसरी स्थिति हमारी कहाँ पर प्राप्त हो रही है, और दोनों स्थितियों को रीड करने के बाद में उसको हम ये प्रेक्षण टेबल हमारे पास रहेगी तो वो वहाँ से हम इसकी रीडिंग करेंगे। ठीक है, रही बात आ, इसमें जो है सबसे पहले क्या करेंगे, तो सबसे पहले तो आपको मैंने बता ही दिया कि जो है आप इसकी फोकस दूरी का मोटा मोटा आइडिया लगाएंगे, उसके बाद में दो वस्तु पिन लेंगे, दोनों को इस हिसाब से रखोगे कि जो इसकी फोकस दूरी है उसके चार गुने से ज़्यादा दूरी पर ये दोनों पिन होनी चाहिए, वो वाली पिन और ये वाली पिन दोनों जो है चार गुनी से ज़्यादा दूरी पर होनी चाहिए। उसके बाद में लेंस को बीच में आप इसको इस तरह से लगा लेंगे और लेंस को लगाने के बाद में आप उसका प्रतिबिंब बनाएंगे। ठीक है, वस्तु को आगे पीछे नहीं करेंगे, वस्तु को एक जगह पर फिक्स कर देंगे और उसके बाद में लेंस को ही आगे पीछे करेंगे और इस तरह से आगे पीछे करके सेट करना रहेगा आपको कि आप देख रहे होंगे इसका प्रतिबिंब आपको नज़र आ रहा है इसमें। ठीक है, और इसकी नोक को, यानी इसकी नोक को जब देखेंगे वहाँ पे तो हमें जो वो वाली उधर वस्तु रखा था हमने, उसका वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब हमें लेंस में नज़र आ रहा है। ये देखिए लेंस में हमें उसका उल्टा प्रतिबिंब नज़र आ रहा है। अब क्या करना है, उसका ये जो प्रतिबिंब बन रहा है और ये जो वस्तु हमने रखी है सामने, एक वस्तु पिन है, ये सॉरी ये प्रतिबिंब पिन है, तो ये प्रतिबिंब पिन है, प्रतिबिंब पिन की टाप और वो जो प्र, आ, आ, जो हमारा प्रतिबिंब वास्तव में बन रहा है, लेंस में बन रहा है, उसका टाप, दोनों का ऐसे एकदम इस पर टिप एकदम मिलना चाहिए। और अगर ऐसा मिल जा रहा है तो हम कहेंगे कि हमारा जो है ये जो व्यवस्था है एकदम सही है और रीडिंग हम ले लेंगे। फिर क्या करेंगे, एक पोजीशन ये हो गई, अब लेंस की दूसरी स्थिति हम लेंगे, मतलब ये कि लेंस को हम उस तरफ लेकर जाएंगे।
दूसरी तरफ लेकर जाएंगे ऐसे खिसका करके, और दूसरी पोजीशन ऐसी लेंगे जहां पर हमको प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो, वास्तविक और उल्टा प्राप्त हो। हमने क्या किया कि जो मैंने पहले अभी जस्ट रीडिंग लिया था, हमने उसी को उधर से मतलब उस सिरे को, प्रकाशिक बेंच के उस सिरे को घुमा करके मैंने इधर कर लिया और इधर वाले सिरे को उधर कर दिया, ठीक है। इस तरह से करने के बाद में फिर मैंने लेंस को थोड़ा आगे पीछे खिसका करके जो है इसकी नई रीडिंग ले ली है। और नई रीडिंग में हम देख रहे हैं कि वो वाला जो वस्तु है उधर जो मतलब वस्तु रखा हुआ है उसका वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब हमको यहाँ पे लेंस में फिर से उत्तल लेंस में नज़र आ रहा है। और इसकी टाप को उसकी टाप से मिला करके लंबन दूर कर लेंगे और लंबन दूर होने पर हम क्या करेंगे, रीडिंग ले लेंगे। तो जो रीडिंग हमको प्राप्त होगी वो कुछ इस तरह से प्राप्त होती है यहाँ पे, ठीक है। ये इस तरह से देखिए, पहले देखो प्रेक्षण जो टेबल रहेगी, प्रेक्षण टेबल अपने पास क्या है, वस्तु पिन है, वस्तु पिन ए बी स्थित ए सेंटीमीटर में, ठीक। और यहाँ पर हमारा जो पहला आ रहा है चार सेंटीमीटर, और प्रतिबिंब पिन यानी वो वाला जो रखे हैं हमने वहाँ पे जो रखा हुआ है वो वाला वो वाला प्रतिबिंब पिन है, तो वो कितनी दूरी पर है, चौरानबे सेंटीमीटर पर आ रहा है, ठीक है। और उसके बाद में लेंस की प्रथम स्थिति, पहली बार लेंस हमारा कितनी दूरी पर था, पंद्रह सेंटीमीटर पर था, अब कितनी बार है, कितनी दूरी पर है, लगभग तिरासी सेंटीमीटर की दूरी पर, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास ये कंप्लीट हो जाएगा। और फिर हम क्या कर लेते हैं, पिन के बीच प्रेक्षित दूरी निकाल लेते हैं, पिनों के बीच की प्रेक्षित दूरी हम निकाल लेते हैं, मतलब इस वाला पिन, ये वाला पिन और वो वाला पिन के बीच की दूरी हम एग्जैक्ट लिख लेंगे पहली बार में। फिर दूसरी बार में डी निकाल लेते हैं, डी का मतलब पहले लेंस कितनी दूरी पर था और अब लेंस कितनी दूरी पर है, और उन दोनों पहले जो मतलब पोजीशन लेंस की सेट किए थे और अब वाली लेंस की पोजीशन जो सेट है वो दोनों के बीच की डिस्टेंस निकाल लेंगे, वो अपना हो जाएगा डी। मतलब लेंस की दो स्थितियों के बीच की जो दूरी हो जाएगी वो अपना हो जाएगा यहाँ पे डी, ठीक है। तो इस तरह से अपना ये एक जो है प्रेक्षण टेबल कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरह से हम दूसरा निकाल लेंगे, मतलब जो ये वस्तु है इसको हम पाँच सेंटीमीटर आगे पीछे खिसका करके सारा सेटअप कर लेंगे वैसे ही, और उसके बाद में दूसरा हम ले लेंगे, फिर ऐसे तीसरा पाँच सेंटीमीटर खिसका करके फिर चौथा ऐसे ले लेंगे पाँच सेंटीमीटर, मतलब कहने का पोजीशन को थोड़ा अलग अलग करके जो है हम लेंस को उसी हिसाब से सेट कर लेंगे और ये सारा टेबल हम फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। और फिर जो हमें आ, मतलब रीडिंग वहाँ से डाटा मिल जाएगा, फिर हम फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे। और फार्मूला कौन सा, ये वाला, यह बराबर A square minus D square upon four A. D A क्या है, दोनों वस्तु पिन की बीच की दूरी है ना, और डी क्या है, दोनों जो अपने पास लेंस है लेंस की दो स्थितियों के बीच की दूरी है। और बस इसी फार्मूले में रख करके उसको हम कैलकुलेट करेंगे, वहाँ से एफ वन निकालेंगे, एफ टू निकालेंगे, एफ थ्री निकालेंगे, ऐसे तीन चार प्रेक्षण करके जो है निकाल करके उसका हम औसत निकाल लेंगे और इस तरह से हमारा जो है वो परिणाम हो जाएगा, ठीक।